हेलो फ्रेंज, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसा सेर करने जा रही हूँ, जो आप लोकडाउन में बाहर का नहीं खा सकते हो, लेकिन घर पे बना के जरूर खा सकते हो, ये चटपटा भी है और बनाने में भी आसन है, तो आज में बनाऊंगी दिल्ली की फेमस सेवपूरी चाट आप सब इने ठेले पे तो जरूर खाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से घर पे बना के जरूर ट्राई कीजिए, ठेले की सेवपूरी खाना भूल जाएंगे, बचो के लिए कुछ ना कुछ तो बनाना होता है, तो ये सेवपूरी चाट बना के बचो को खिला ये बहु तो स्टार्ट करते हैं सेवपूरी चाट बनाना, सेवपूरी चाट बनाने के लिए पहले हमें छोटी छोटी गोल गोल पूरिया बनानी होगी, तो पूरिया बनाने के लिए मैं एक बाउल में दो कप मेंदा लेती हूँ, इसमें आधा कप सोजी भी एड़ कर लेती हूँ, सोजी डालने से पूरिया बहुत ही क्रिस्पी बनती है यहाँ पर मैंने दो कॉप मेंदे के सामने अधा कॉप सुजी ली है इसी मेजर मेंड के साथ बना ये पूरिया बहुत ही क्रिस्पी बनेगी उसके बाद मैं इसमें डालूंगी मोन जो मैंने मोन के लिए 2-3 चमत तेल लिया है और साथ में ही मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक यानि कि 1 चमत नमक मैंने डाला है आप अपने टेस्ट के एकोडिंग नमक डाल सकते हो अब मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ अगर आप मेंदे से पूरी नहीं बनाना चाहते तो आप गेहु के आटे से भी एसी छोटी छोटी पूरिया बना सकते हो अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी एट करके अच्छे से डोव बना लेंगे डोव हमें टाइट बनाना है डोव जितना टाइट होगा उतने ही पूरिया क्रिस्पी बनेगी तो डोव हमने पूरियों के लिए तयार कर लिया है उपर से एक चमत तेल डालके डोव को में अच्छी तरह से मेश कर लूँगी डोव बन कर तयार है तो इसको में 10 से 12 मिनट के लिए रेश करने के लिए रख दूँगी 10 से 12 मिनट के बाद हम इसमें से छोटी छोटी पूरिया बनाएंगे जो डोव को हमने 10 मिनट के लिए रेश करने के लिए रखा था वो अच्छी से सोफ्ट हो गया है इसमें से मैं बड़ा बड़ा पाट लेके बड़े बड़े लूई ये बना लूँगी क्योंकि पहले हमें बड़ी बड़ी ही पूरिया बनानी है तो इस तरह से मैं सारे डोव के बड़े बड़े लूई ये बना लेती हूँ सारे डोव के लूई बन गए है तो इसमें से मैं अब बड़ी बड़ी पूरिया बनाऊंगी मैंने यहाँ पर पतली सी बड़ी यासी पूरिया बना लूँगी अब मैं यहाँ पर इस तरह के cutter की help से छोटी-छोटी पुरिया बना लूँगी और जो यह side वाला part है उस से में दूसरी पुरिया बना लूँगी इसी तरह से में सारी पुरिया बना के रख लूँगी सेव पूरी चाट बनाने के लिए हमें फुली हुई पूरिया नहीं चाहिए इसलिए मैं पूरी पे फोर्क की मदद से इस तरह से डोट बना लेती हूँ तलने के लिए छोटी-छोटी पूरिया बन कर तयार है तो मैं अब इसको एक प्लेट में निकल लेती हूँ गेस पे मैंने पहले ही तेल को गरम करने के लिए रख दिया था, तो मैं यहाँ पे गेस की फ्लेम को लो रखके सारी पूरिया तलने वाली हूँ, पूरी को मैं लो फ्लेम पे ही तलूंगी, जब तक यह गोल्डन ब्राउन होती है तब तक गेस को मैंने बन कर दिया है, क्योंक पूरिया एक गंटे के बाद ठंडी हो जाएगी तो अब हम सव करेंगे एक गंटा हो चुका है और पूरिया भी हमारी ठंडी हो गई है सेवपूरी चाट बनाने के लिए सारी तयारी हो चुकी है तो अब हम बनाते हैं सेवपूरी यहां पर मैंने उबले हुए आलू को मेज क लिया है और साथ में तिन तरह की चटनी ली है इसके साथ साथ बारिक कटी हुई प्याज चाट मसाला और लच्छा सेव ली है इन सारी चीजों से बनाएंगे सेव पूरी चाट ये तीनों चटनी भी मैंने घर पे ही बनाई है इसकी रेसीपी मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगी पूरी को मैंने डिस में रख दिया है जो आमने उबले हुवे अलू को लिया था उसको में पूरी के उपर रख रही हो तक्रिबन ये एक चमत जितना हुगा उसके उपर एक चुटकी चाट मसाला छिड़केंगे अलू के उपर चाट मसाला छिड़कने से अल रसुन खाना पसंद नहीं करते हो तो ये चटनी आप स्किप कर देना अब मैं डाल रही हूँ हरी चटनी हरी चटनी टेस्ट में बहुत ही अच्छी होती है और ये सेवपूरी का टेस्ट ही बदल देगी ये हरी चटनी के बीना सेवपूरी फिकी फिकी लगती है अब बारी है मिठी चटनी की, ये मिठी चटनी बच्चों को बहुत ही पसंद होती है इसलिए मिठी चटनी को आप जरूर से बनाईए इससे बच्चे बहुत पसंद करते है अब इसके उपर बारिक कटी हुई प्यास को में डालूंगी प्यास के बीना चाट अधूरी अधूरी लबती है और थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं फिर से उपर से चुटकी भर चाट मसाला डालूंगी अब सेव पूरी चाट का फाइनल टॉच देने के लिए मैं उपर से लच्छा सेव डाल रही हूँ हमें यहाँ पर एकदम बारिक वाली सेव ही यूज करना है जिसे हम लच्छा सेव कहते है यहाँ पर मैं उपर से हरी चटनी डाल रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा ये कलरफुल दीखे साथ में थोड़ी सी मिठी चटनी भी डाल दूंगी क्योंकि इसका कॉंबिनेशन सही रहे तो ये हमारी चटपटी सेव पूरी चाट बनकर तयार है तो फ्रेंज आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कोमेट करके जरू बताना अच्छी लगे तो मेरी चैनल को लाइक करना दोस्तों के साथ सेर करना और मेरी चैनल को सब्स्राइब करना मत बूलना थेंक्स फोर वोजिंग